किरण's किचन को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे latest video को सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल पे आप लोगों का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं किरण और आज मैं आप लोगों के सामने जो वीडियो लेकर के आई हूं, मुझे पता है कि वो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि ये हर घर की प्रॉब्लम होती है कि जब देखो तब आपकी सब्जी में नमक और मिर्च बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। पर आप लोगों को ये समझ नहीं आता है, हमें समझ नहीं आता है कि जब नमक और मिर्च ज़्यादा हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों उसी के ऊपर आज मैंने ये वीडियो बनाया है और मुझे पता है कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि हर घर की प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले होता है कि अगर आपके सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाए तो आप क्या करें। अगर सब्जी में अचानक से नमक ज़्यादा हो गया तो वो तो आप खा नहीं सकते हैं, तो इसके लिए हमें करना क्या चाहिए, अगर आपके पास <clears throat> गेहूं का आटा हर एक घर में होता है दोस्तों, गेहूं का आटा का क्या करें, पहले पहले उसे अच्छे से गूंथ ले। गूंथने के बाद क्या होता है, छोटा-छोटा, बिल्कुल छोटा-छोटा सा उसका बॉल्स बना करके सब्जी में डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि जो गेहूं का आटा होता है वो नमक सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। तो क्या होगा, आप जैसे आप डालिएगा तो वो पाँच मिनट तक डालने के बाद उसे अच्छे से पकाइए, तो वो होगा जो उसका जो नमक का जो फ्लेवर है वो आटा जो है अपने में एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इससे क्या होगा, आपका जो सब्जी का जो नमक है वो बिल्कुल ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, बैलेंस में हो जाएगा। दूसरा है, अगर आपके पास आलू वगैरह होता है <clears throat> तो हर घर में आलू भी होता है, तो आलू को क्या करें, पहले बॉयल कर ले। बॉयल करने के बाद सब्जी में काट करके थोड़ा सा डाल दीजिए। तो क्या होता है, वो भी जो है आलू जो है सब्जी को बहुत ही अच्छे से आपको बैलेंस करेगा, नमक एब्जॉर्ब कर लेगा और सब्जी बहुत ही अच्छे से बैलेंस रहेगा। तीसरा ऑप्शन होता है, अगर आपके पास घी है, घी भी हर घर में अवेलेबल होता है, घी भी बहुत जल्दी नमक और मिर्च को एब्जॉर्ब करता है, बैलेंस कर देता है। तो आप एक से दो चम्मच सब्जी में घी डाल दीजिए, तो उससे भी आपका सब्जी में जो नमक और मिर्च होगा बिल्कुल ही अच्छे मात्रा में बैलेंस्ड हो जाएगा। तीसरा चौथा ऑप्शन है आपका, अगर आपके पास घी भी नहीं है, आपके घर में दूध वगैरह आता है तो उसका मलाई होता है, तो मलाई को भी आप उसमें डाल दीजिए, तो उससे भी आपका नमक और मिर्च बहुत ही अच्छे से बैलेंस्ड हो जाएगा। उससे वो भी नहीं है दोस्तों तो दही होता है हर एक घर में, दही भी आप डाल सकते हैं। दही डाल करके भी आप अपने सब्जी को नमक मिर्च को बहुत ही अच्छे से बैलेंस कर सकते हैं। उसके बाद <clears throat> जो है, अगर आपके पास वो सब भी नहीं है दोस्तों तो हर घर में nimboo होता है। nimboo है तो nimboo डाल करके भी आप अपने सब्जी के नमक मिर्च को बहुत ही अच्छे से बैलेंस कर सकते हैं। ये सब जो है बहुत ही इजी ट्रिक है और हर घर में अवेलेबल होता है दोस्तों। तो आप चाहें तो इस तरह से आप अपने सब्जी के नमक और मिर्च को बहुत ही अच्छे से बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जो होता है नमक नमक मिर्च बढ़ जाते हैं, बढ़ जाएगा तो हमारा सब्जी का स्वाद ख़राब हो जाता है। उसके बाद अगर nimboo भी नहीं है तो tamatar होगा। tamatar को क्या करें, अच्छे से मिक्सी जार में ग्राइंड कर ले। अगर मिक्सी जार में ग्राइंड नहीं भी कर सकते हैं तो डायरेक्ट छोटे छोटे पीस काट करके सब्जी में डाल करके सब्जी को कुछ देर तक अच्छे से पकाइएगा तो tamatar का भी फ्लेवर जैसे ही जाएगा वो नमक मिर्च को अपने अच्छे से बैलेंस कर लेगा, अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा। लास्ट में है हमारा मैदा। मैदा को क्या करें, हल्का सा दो से तीन चम्मच तेल लेकर के, दो से तीन चम्मच मैदा लेकर के थोड़ा देर के लिए उसे अच्छे से फ्राई कर ले। मैदा को गर्म कर ले तेल में। उसके बाद आप उसको सब्जी में डाल दीजिए। तो ये भी क्या करेगा, नमक और मिर्च को बैलेंस करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये रहा आज का मेरा वीडियो का, जो कि दोस्तों मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि कैसे आप अपने घर में अगर नमक और मिर्च ज़्यादा हो जाए तो उसे आप बैलेंस कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगेगा और अगर अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप देख सकें और बेल बटन को दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन भी आ सके। वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस इन्फॉर्मेशन को का फ़ायदा मिल सके। और अपने कमेंट्स कमेंट्स में अपने अनुभव को ज़रूर लिखें कि आपकी सब्ज़ी में नमक ज़्यादा हो रहा है कि मिर्च हो रहा है कि नहीं, तो आप उसको कैसे बैलेंस करते हैं, तो ज़रूर अपने अनुभव कमेंट्स में हमें लिख के बताइए। और तो मिलती हूँ एक ऐसे ही नई वीडियो के साथ जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। तो अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, हेल्दी रहिए, सेहतमंद खाइए, घर का खाना खाइए। और अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो ज़रूर से ज़रूर अपने अनुभव कमेंट्स में लिखिए, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। Thank you, bye bye, take care. Kiran's kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए मेरे latest video को सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है।